चुनाव का बिगुल बजा है, जनता ने ललकारा है। न्याय की इस रणभूमि में लोकतंत्र ने हमें पुकारा है और हम तैयार हैं। आज माननीय चुनाव आयोग ने आम चुनावों की घोषणा तो कर दी है, लेकिन ये चुनाव किसी भी सूरत में आम नहीं है, बहुत महत्वपूर्ण है। यह चुनाव फैसला करेंगे कि यह देश और भारत का लोकतंत्र मजदूर, किसान और मध्यम वर्ग के कंधों पर चलेगा या चुने हुए कुछ पूंजीपतियों के कंधों पर चलेगा। यह दिशा ये चुनाव तय करेगा, इसलिए मैं इसको आम चुनाव कहना पसंद नहीं करूंगा। ये बहुत विशेष और बहुत महत्वपूर्ण चुनाव है। इससे तय होगा कि देश बाबा साहब के संविधान पर चलेगा या एक तानाशाह के गुणगान पर चलेगा। इसलिए ये आम चुनाव नहीं है, ये खास चुनाव है। इस चुनाव में न केवल वोट पड़ेंगे, बल्कि अहंकार और तानाशाही के ऊपर एक भारी चोट देने को यह देश तैयार है। इस चुनाव की इंतजार यह देश पिछले कई कई वक्त से कर रहा था। दस साल में और खास तौर पे पिछले पांच साल में संविधान और लोकतंत्र की ऐसी कोई मर्यादा नहीं बची जिसको भारतीय जनता पार्टी ने तार तार नहीं किया हो। चाहे ईडी और सीबीआई और इनकम टैक्स के माध्यम से विपक्ष की आवाज को कुचलना हो, चाहे बेरोजगार नौजवानों के ऊपर लाठियां बरसानी हो, पेपर लीक होने हो, पेपर लीक के बाद उनके साथ जो अन्याय हुआ वो हो रहा हो, वो पिछले दस साल में पूरे देश ने देखा। एमएसपी की जायज मांग करते हुए साढ़े सात सौ किसान शहीद हुए, वो पूरे देश ने देखा। किसानों को दिल्ली पे आने से किस तरह से रोका जा रहा है, ये पूरा देश देख रहा है। महिलाओं के साथ सड़क पर सरेआम जो रवैया हमने देखा इस देश में होते हुए, बलात्कार हो रहे हैं, मॉलेस्टेशंस हो रही हैं, चलना दूभर हो जाए महिलाओं का, वो भी ये पूरा देश देख रहा है। मणिपुर से लेकर और महाराष्ट्र तक जो कोई वर्ग ऐसा बचा हो जिस पर अत्याचार न हो, हमें ऐसा नहीं लगता कि ऐसा कोई वर्ग बचा होगा। मणिपुर की जब चर्चा हो ही रही है तो अकारण अनाप शनाप बोलने की आदत रखने वाला व्यक्ति जो दो दो घंटे टेलीप्रॉम्प्टर्स, छह छह टेलीप्रॉम्प्टर्स लगा के भाषण देने की जिसकी आदत हो, मणिपुर के वक्त वो टेलीप्रॉम्प्टर ऑफ हो जाते हैं, मुंह बंद हो जाता है, मुंह में दही जम जाता है। एक शब्द मणिपुर पर प्रधानमंत्री के मुंह से नहीं निकलता। और पिछले कुछ दिनों से चंदा लो और धंधा दो की जो नीति है भारतीय जनता पार्टी की, वो पूरे देश के सामने बेनकाब हुई है, आप सबने देखी है।
कई हफ्तों से, महीनों से, सालों से महंगे से महंगे वकील खड़े किए गए कि ये आंकड़े सार्वजनिक न हो। देश जानना चाहता था कि आखिर क्या छिपाना चाहते थे आप, क्यों ये आंकड़े सार्वजनिक नहीं होने देना चाहते थे आप। लगातार बहाने, एक के बाद एक बहाने बनाए गए। एसबीआई पर दबाव डाला गया, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पर। हम धन्यवाद देते हैं माननीय सर्वोच्च न्यायालय का, जो लोकतंत्र की ढाल बनकर खड़े रहा और ये आंकड़े अब सार्वजनिक हुए हैं। बारह हजार करोड़ का चंदा लॉटरी वाले, वैक्सीन वाले, खदानों वाले, जिन सबसे जो चंदा लिया गया, इसके बदले में प्रधानमंत्री ने इन्हें क्या-क्या दिया, ये आप लोग सब जानते हैं, वाकिफ हैं, लगातार हम इस पे चर्चा करते रहते थे। इधर ईडी की रेड होती थी, उधर भारतीय जनता पार्टी की गुल्लक में सिक्के गिरने शुरू हो जाते थे। ये भी हम सबने देखा और एक मजाक एक तरह से चारों तरफ अब सोशल मीडिया पे दिखता है कि उद्योगपति के दरवाजे पर भाजपा का इलेक्टोरल बॉन्ड्स दिखा देते हैं, ईडी रिवर्स गियर में चली जाती, फिर वो एड्रेस भूल जाती, फिर वहां ईडी कभी नहीं जाती। तो पूरे लोकतंत्र का एक, एक तरह से चंद एजेंसियों ने एक लालची तानाशाह का गुलाम एक लोकतंत्र को बना दिया। ये कोई मजाक की बात नहीं है। ये जो चंदे की लूट का पैसा है, ये जो हफ्ता वसूली का पैसा है, ये जो वसूली सरकार बैठी है केंद्र में, इसने अपनी पार्टी का हर जिले में सात सितारा ऑफिस बनाया। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का हर राज्य में, हर जिले में कुछ न कुछ कंस्ट्रक्शन चल रहा है। स्कूल की छत हो या न हो, फर्क नहीं पड़ता। भारतीय जनता पार्टी का सेवन स्टार ऑफिस होना आवश्यक है। यह है इस चंदे का धंधा, यह है इस हफ्ता वसूली सरकार की असलियत। और हमारे कुछ साथी भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय में आप जैसे साथी जाते हैं तो बताते हैं एक एक कमरे में चार चार पांच पांच सबसे महंगे एसी। कि कहां से आ रहा है पैसा, किसका पैसा है, इस पैसे के बदले में आप क्या-क्या बेच रहे हैं। दस साल से ये सारे सवाल हम सबके जहन में हैं, हम सबके दिमाग में हैं। आप लोगों के, आप लोग नहीं चला पाते हैं, लेकिन आपके दिमाग में भी हैं ये सवाल। किस तरह से विधायक खरीदे जाते हैं, सरकारें गिराई, किस तरह से विधायक खरीदे जाते हैं, सरकारें गिराई जाती हैं।
किस तरह से नेताओं को ब्लैकमेल कर करके उनकी पार्टियाँ बदलवाई जाती हैं, जमीर का सौदा किया जाता है, ये पैसा कहाँ से आता है? कल बहुत ऐतिहासिक दिन है, हमारी पार्टी के इतिहास में भी बहुत महत्वपूर्ण दिन है और इस देश के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण दिन है, हमारे लोकतंत्र के लिए बहुत महत्वपूर्ण दिन है। कल rahul gandhi जी के नेतृत्व में जो भारत जोड़ो न्याय यात्रा चल रही है, जो मणिपुर से शुरू हुई थी, कल उसका मुंबई में समापन है। राहुल जी ने हमारे पार्टी अध्यक्ष के निर्देशन में, खड़गे साहब के निर्देश में के अनुसार ये यात्रा निकाली और लगातार सड़क से संसद तक देश के नौजवानों, किसानों, पिछड़ों, महिलाओं और दलितों और शोषितों के हितों के लिए संघर्ष लगातार किया। दो यात्राएँ निकली हैं, ये दूसरी का कल समापन है। भारत जोड़ो यात्रा आप सबने कवर की थी, आपने देखा था कि वो देश के कोने-कोने तक गए, जनमानस की भावनाओं को समझा, समस्याओं को समझा और लोगों ने भी राहुल जी को और congress पार्टी को बहुत नजदीकी से समझा। जो दुष्प्रचार हमारे खिलाफ किया जाता था वो चारों खाने चित हुआ इन यात्राओं के माध्यम से। पिछले 10 साल में आपने देखा कि जो जो rahul gandhi ने कहा, वो जीएसटी पे हो, नोटबंदी पे हो, कोरोना पे हो, इलेक्टोरल बॉन्ड्स पे हो, जितनी बातें उन्होंने कही वो सच साबित हुई। पिछले 10 सालों में आपने यह भी देखा कि जिन जिन राज्यों में हमने अपनी गारंटीज की बात की और उन राज्यों में हम जीते, वहाँ वो हमने वादे पूरे किए, उन गारंटियों को पूरा करके दिखाया। इसलिए आज जब rahul gandhi 5 न्यायों की गारंटी की बात करते हैं तो लोगों को भरोसा होता है कि ये rahul gandhi बोले हैं, ये मल्लिकार्जुन खड़गे जी की पार्टी बोली है, ये सोनिया गांधी की पार्टी बोल रही है, ये होके रहेगा। इसलिए लोगों को भरोसा है। हमने गिनती करो का एक नारा दिया, rahul gandhi ने दिया। किसकी क्या, कौन सा वर्ग, कौन सी जाति, कौन सी क्लास, ये संख्या की जानकारी होनी आवश्यक है, तभी नीति निर्धारण हो सकेगा। इस देश की राजनीति की दिशा इस नारे ने बदल दी है। युवाओं को पहली नौकरी पक्की और 30 लाख खाली पड़े सरकारी पदों को भर्ती भर देना, उनको भर देना, वो रिक्तियाँ खत्म करना, ये गारंटी राजनीति को बदलने की दिशा में एक बहुत मजबूत कदम है। आज के बाद कोई कितनी भी कोशिश कर ले ध्यान बटाने की, इस देश के नौजवानों का ध्यान इन्हीं मांगों पर है, इसी गारंटी पर है। वो जवाब मांग रहा है, वो इंतजार कर रहा है कि चुनाव शुरू हो और वो ऐसी पार्टी को वोट दे जिसने 30 लाख नौकरियाँ भरने की गारंटी दी है, जिसने पहली नौकरी पक्की का वादा किया है, वो है congress पार्टी। देश के करोड़ों किसान भी प्रमुख फसलों पर कानून के माध्यम से एमएसपी की जो गारंटी हमने दी है उसकी इंतजार कर रहे हैं। उनकी इंतजार अब कुछ हफ्तों की बची है, दो महीने की बची है, उससे ज्यादा नहीं बची है, वो इंतजार खत्म होने वाली है। Friends, elections have been announced. They may call it a general election, but this election is a very important election. It's a milestone election because this election will decide whether our democracy will be protected or not, whether Baba Saheb Ambedkar's constitution will be protected or one man's whims and fancies will decide the direction and the future of our democracy. It's a very crucial election. It also happens under a cloud of scams of electoral bonds, jailing and suspension and raiding of opposition parties, politicians, freezing the funds of the primary national opposition party. That's unprecedented. Reducing the constitutional status of the election commission. We've all witnessed how the Congress had a dissenting note to the appointment of the election commissioners also. So under these circumstances, the election has been announced. We have been raising issues that matter to the farmers, to the youths, to the women, especially to the unemployed youth, through the two yatras that Mr. Rahul Gandhi undertook, the Bharat Jodo Yatra and the Bharat Jodo Nyaya Yatra. He has underlined the need for India's politics to focus on these issues. Paper leak is not a small issue. It compromises the future of lakhs and lakhs of our young boys and girls. So when Rahul Gandhi talks about guarantee, when Rahul Gandhi talks about nyay to these groups of people, people take it seriously. Because whenever Rahul Gandhi spoke about demonetization, COVID, GST, he was proved right. People know if Rahul Gandhi is saying something, he means it and it will be done.
Mr. Mallikarjun Kharge had asked Rahulji to undertake the Bharat Jodo Nyay Yatra, which culminates in Mumbai tomorrow. It started in Manipur. And throughout this yatra, Mr. Gandhi and the Congress party has been underlining the, the guarantees of Nyay to the youth, to the farmers, to the women, to the tribals, to uh, construction labor, to all the different groups that have been at the receiving end of a totally pro-rich regime that we've witnessed in the last 10 years. This election, people have been waiting for. People want to elect a party which, which thinks of the youth. The promise of 30 lakh vacancies to be filled by the Congress party, the promise to stop paper leak and bring in very, very tough laws to deal with it, the promise of Pehli Naukri Pakki. These are historical guarantees which have changed the way politics will be done in this country. No political party can afford not to focus on these issues. 18 million new voters is not a joke. And these 18 million new voters will be voting and they'll be thinking and of Mr. Rajiv Gandhi and thanking him. He brought the constitutional amendment reducing the age limit for voting. Our tributes to him also. Your questions, please. आज तो इसी पे फोकस करेंगे आप, मैं जानता हूं। माइक ले लीजिए।
So the Prime Minister has just tweeted saying that we will go to the people with, for, with good governance and also hit out at India Alliance saying that uh, they're, they're delusional and they, they have a pathetic governance as far as India Alliance is concerned.
If he calls it India Alliance, we'll also call it, call it ND Alliance. What is this India Alliance? उनको शर्म आती है इंडिया बोलने में, भारत का नाम लेने में शर्म आती है। It is India and we are proud of India. Why is he not proud of India? And what governance is he talking about? Last 10 years we have seen, forget last 10 years, last few months, this Prime Minister does not have the courage to open his mouth on Manipur. He is talking about governance. Today, after the expose by the, thanks to the Supreme Court, Can he even open his mouth? Can he even face all of us? Because this corruption goes right to his doorstep. He is the director, producer of this film, this corruption, this institutionalized corruption of the electoral bond scheme. Who is he to talk about governance? I think he should be ashamed of himself before opening his mouth after this expose. 12,000 crores from lottery kings, from miners, from people who were threatened by ED, CBI and IT and then fleeced with money. This Hafta Vasuli Sarkar, the head of this Hafta Vasuli Sarkar is, has the courage to pass judgment on us. I challenge the Prime Minister, ask him to go and engage with the youth of this country. They'll tell him what they think of him. Two young people commit suicide every hour in this country. And the Prime Minister is talking about good governance. We are angry even describing it. Does he have the courage to go to any university and have a freewheeling discussion with the youth? He will know what they think of him. Does he have the courage to go to Kanpur and meet the family of the girl and her father also who died? We know he doesn't have the courage to go to Manipur. He can go and enjoy life in Kaziranga, but he cannot go half an hour away to Manipur. He's talking about good governance. Anyway, enough of his talk. 10 years we've been listening to him. The next two months, we'll be, the country will be rid of this, this uh, total rhetoric that he is resorting to. No substance, only packaging.
Pawan ji
sir.
Pawan ji तमाम बायपोल्स विधानसभा चुनाव और लोकसभा चुनावों का शेड्यूल आ गया। आ, लेकिन कश्मीर का शेड्यूल नहीं आया है चुनाव।
पूछिए ना प्रधानमंत्री से, गुड गवर्नेंस वाले जो बने फिरते हैं, पूछिए क्या हुआ कश्मीर में, चुनाव कराने की हिम्मत क्यों नहीं करा पा रहे? हमारे वक्त बहत्तर परसेंट पार्टिसिपेशन होती थी इलेक्शन में कश्मीर में, क्या हुआ इनकी बड़े बड़े वादों का और दावों का, क्यों नहीं करा पा रहे? बड़े गुड गवर्नेंस के वो बने फिरते हैं, चुनाव कराने की हिम्मत नहीं है कश्मीर में और गुड गवर्नेंस का ठेका लिए फिर रहे हैं। पूछिए उनसे क्यों नहीं हो रहा कश्मीर में चुनाव।
पवन जी,
और लद्दाख में एक व्यक्ति सोनम वांगचुक पिछले 11 दिन से अनशन पर बैठे हैं, क्या कहना है इसमें प्रधानमंत्री का गुड गवर्नेंस के ठेकेदार का?
पवन जी, ईवीएम को लेके भी चुनाव आयोग आयुक्त से, मुख्य चुनाव आयुक्त से सवाल किया गया, उन्होंने अपनी सफाई उस पर दी है। congress उनकी सफाई को कैसे देखती है कि पिछले कई बार विपक्ष के नेताओं ने सवाल उठाए, लेकिन कोर्ट से लेकर सबने अपनी अपनी बात उसके ऊपर साफ कर दी कि ईवीएम में कोई फॉल्ट नहीं है, पहली चीज।
हम पिछले एक सवाल का पहले दे दूं, पिछले 10 महीने से विपक्षी दल चुनाव आयोग से मिलने के लिए संघर्ष कर रहे हैं, वीवीपैट पे चर्चा करने के लिए, क्यों नहीं समय दे पा रहे?
और दूसरा सवाल ये जी।
पूछिए ना उनसे, क्यों नहीं समय दे पा रहे? देश के तमाम विपक्षी दल वीवीपैट पर चर्चा करना चाहते हैं, आपके सामने तो सफाइयाँ दे रहे हैं, हमसे मिलने तक का समय नहीं दे रहे। दूसरा सवाल पूछिए।
सर, दूसरा सवाल इस बात का है कि BJP ने तो नारा दे दिया है अब की बार 400 पार, congress के मुद्दों पर लड़ने जा रही है और congress की क्या आप लोगों की तैयारी रहने वाली है, क्योंकि वहाँ से नंबर आ गया है, आप लोग भी कोई नंबर लेके बैठे हैं क्या?
BJP का नारा BJP के लिए है। rahul gandhi और मल्लिकार्जुन खड़गे साहब जो न्याय की गारंटी की घोषणा करते हैं वो देश के लिए करते हैं, वो युवाओं के लिए करते हैं, वो महिलाओं के लिए करते हैं, वो किसानों के लिए करते हैं, वो आदिवासियों के लिए करते हैं, वो श्रमिकों के लिए करते हैं, वो हिस्सेदारी की बात करते हैं। आपने देखा कि अपने लिए कोई नारा लगा रहा हो, सिर्फ BJP अपने लिए नारा लगा सकती है। congress की गारंटी, congress का नारा, congress का कैंपेन, congress का नैरेटिव देश के लिए है, देश के अलग-अलग वर्गों के लिए है, अपने लिए नहीं है। जी जी, माइक लीजिए।
जिस तरह से चुनाव आयोग ने कहा कि चुनाव में आलोचना करने की सबको आजादी है, लेकिन फेक न्यूज की आजादी किसी को नहीं है, इसको लेकर उन्होंने कहा कि हम सख्ती बरतेंगे। वहीं विपक्ष का बार बार आरोप होता है कि पिछले कई चुनावों को लेकर आज चुनाव आयोग से उन्होंने शिकायत भी की कि जब कोई सत्ता पक्ष के नेता हेट स्पीच देता है उस पर चुनाव आयोग नरमी दिखाता है, वहीं अगर कोई विपक्ष के नेता होता है उस पर सख्ती बरती जाती है।
आपने एक रिपोर्ट देखी कुछ हफ्तों पहले आई थी कि सबसे ज्यादा हेट स्पीच के उदाहरण अगर आपको देखने को मिलते हैं तो वो भाजपा शासित प्रदेशों से मिलते हैं। चुनाव आयोग क्या करेगा, उनके बारे में क्या करना चाहता है, क्या करने की हिम्मत है, वो चुनाव आयोग से पूछिए आप। न केवल हेट स्पीच, जो फेक न्यूज चलाई जाती है, सोशल मीडिया पे चलाई जाती है। आप किसी को सड़क चलते पूछ लीजिए, साहब इस देश में फेक न्यूज सबसे ज्यादा कौन चलाता है, आपको जवाब मिल जाएगा BJP चलाती है। पूछिए चुनाव आयोग से कितने क्या कदम उठाए उसने उन नेताओं के खिलाफ, उन पार्टियों के खिलाफ जो फेक न्यूज और हेट स्पीच का सहारा लेते हैं। हम उम्मीद करेंगे कि चुनाव आयोग, जो कि छोटी-छोटी शिकायतों पर जो विपक्ष के खिलाफ होती हैं तुरंत एक्शन लेता है, हम उम्मीद करेंगे कि इस बार आँख पर पट्टी बांधकर ये नहीं देखेगा कि किसका क्या चुनाव चिन्ह है, किसका क्या नाम है, कौन किस पद पर बैठा है, प्रधानमंत्री हो या गृह मंत्री हो, अगर किसी के खिलाफ शिकायत हो तो चुनाव आयोग को उस पर एक्शन लेना चाहिए। हम यह भी उम्मीद करते हैं और अपेक्षा करते हैं चुनाव आयोग से कि जो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट है वो अक्षरशः लागू किया जाएगा।